नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आक के पौधे से करें इन छह बड़ी बड़ी बीमारियों का जड़ से इलाज। दोस्तों, औषधीय गुणों से भरपूर आक के पौधे का इस्तेमाल पूजा के लिए किया जाता है। पूजा के इस्तेमाल होने वाला यह पौधा सेहत के लिए भी बहुत अधिक फायदेमंद है। इसके फूल पत्तियों का इस्तेमाल अस्थमा, डायबिटीज, कुष्ठ रोग और बवासीर जैसी बीमारियों को दूर करने में हमारी मदद करता है। मदार, अर्क या अकोवा के नाम से पहचाने जाने वाले इस पौधे से और भी स्किन में एलर्जी या खुजली जैसी समस्याओं को दूर किया जा सकता है। विषैला होने के बावजूद भी इस पौधे में कई तरह के औषधीय गुण पाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं किस तरह इस पौधे के फूल पत्ते का इस्तेमाल से बड़ी से बड़ी बीमारियों को दूर करने में यह हमारी मदद करता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं उनके बारे में। पहला, अस्थमा। इसके फूलों को सुखाकर रोजाना इसका चूर्ण खाने से अस्थमा, फेफड़ों के रोग और शरीर की कमजोरी दूर होती है। खुजली, स्किन में एलर्जी या रूखेपन के कारण खुजली की समस्या हो जाती है। इससे छुटकारा पाने के लिए इसकी जड़ को जला लें। इसकी राख को कड़वे तेल में मिलाकर खुजली वाली जगह पर लगाएं, खुजली की परेशानी दूर हो जाएगी। डायबिटीज, रोजाना सुबह इस पौधे की पत्तियों को पैर के नीचे रखकर जुराबे डाल लें। रात को सोने से पहले इस पत्ते को निकाल दें। इसका इस्तेमाल शुगर कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है। कुष्ठ रोग, इसकी पत्तियों को पीसकर सरसों के तेल में मिक्स करें। इससे कुष्ठ रोग के घाव पर लगाएं। इसे नियमित रूप से लगाने पर घाव जल्दी भर जाएंगे। बवासीर, आक का पत्ता और ठंठल को पानी में भिगो दें। इसे पीने से बवासीर की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। चोट लगना, शरीर के किसी भी हिस्से में चोट लगने पर आक के पत्तों को गर्म करके बांध लें। इससे चोट से खून बहना बंद होने के साथ-साथ दर्द और सूजन भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, आप भी आक का प्रयोग करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ-साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।